साथियों नमस्कार, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। साथियों आज की वीडियो रीट स्टूडेंट्स के लिए रहने वाली है। साथियों जैसे कि आप सबको विदित है कि रीट एग्ज़ाम 2021 सेकेंड लेवल एक बड़े स्तर पे आउट हो चुका था और उसको राजस्थान के मुख्यमंत्री माननीय अशोक गहलोत ने रद्द कर दिया है और साथ ही उन्होंने ये भी घोषणा की है कि नेक्स्ट रीट का जो एग्ज़ाम है वो दो स्तर पे होगा। पहला जो स्तर होगा वो पात्रता परीक्षा के रूप में होगा और जो दूसरा जो पेपर होगा वो सब्जेक्ट का पेपर होगा। तो कई स्टूडेंट्स ऐसे हैं, उनके भ्रांतियाँ बनी हुई है कि सेकंड जो पेपर होगा उसमें केवल सब्जेक्ट से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाएंगे या और भी अलग से पूछे जाएंगे। तो उन्हीं भ्रांतियों को दूर करने के लिए वीडियो मैं लेके आया हूँ। आज की ये जो वीडियो है स्टूडेंट्स, इसमें अपन जानने वाले हैं 2012-13 के अंदर जो रीट या Rtet थर्ड ग्रेड का जो पेपर हुआ था इंग्लिश का, उसके बारे में जानने वाले हैं। तो आज की वीडियो में ख़ास तौर से अपन पहले चर्चा करेंगे कि 2013 में Second Paper English जो हुआ था उसका सिलेबस क्या था और Second Paper जो इंग्लिश हुआ था वो किस तरह का था, वो इस वीडियो में अपन देखने वाले हैं। पूरे पेपर को अपन सोल्व करने वाले हैं। तो स्टूडेंट्स अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और साथ में बेल आइकन है उसे भी दबा लीजिएगा ताकि जैसे ही और दूसरी वीडियो इसी से संबंधित चैनल पे अपलोड की जाए तो सबसे पहले उसका नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाए। तो चलिए आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले स्टूडेंट्स बात करते हैं 2013 के अंदर जो Second Paper English का हुआ था उसका सिलेबस क्या था। तो सबसे पहले देखिए सेक्शन, अलग-अलग सेक्शन के अंदर पेपर बंटा हुआ था। पहला जो था वो था जनरल नॉलेज और करंट अफेयर से संबंधित 20% थे, जो कि आगे के पेपर में अपन देखेंगे, उसको सोल्व भी करेंगे। दूसरा जो सेक्शन था स्टूडेंट्स वो था, उसमें भी 20% थे, historical, geographical and cultural knowledge of the state से संबंधित प्रश्न थे, ये भी 20 नंबर Second Paper में देखने को मिले थे, 20%। अगला जो तीसरा जो पार्ट था वो था एजुकेशनल साइकोलॉजी, इसके भी 20% पूछे गए थे। और चौथा जो पार्ट था वो था चाइल्ड साइकोलॉजी, चाइल्ड साइकोलॉजी इसके भी 20% थे। तो कहने का मतलब क्या है, सब्जेक्ट जो स्कूल सब्जेक्ट है उसके अलावा जो पर्सन थे वो थे 80% थे, जो कि आगे के पेपर में अपन एक एक को देखने वाले हैं और सोल्व करने वाले हैं। पांचवा जो पार्ट है स्टूडेंट्स वो है स्कूल सब्जेक्ट, जो भी आपका स्कूल सब्जेक्ट है Second Paper, जैसे आज अपन चर्चा करने वाले हैं इंग्लिश की, कि इंग्लिश का पेपर कैसे आया था वो इस वीडियो में जानने वाले हैं। तो 60% किसके आए थे, इंग्लिश के आए थे। तो ये तो स्टूडेंट्स पैटर्न था Second Paper English का। अब पूरे जो पर्सन थे 140 पर्सन पूछे गए थे पूरे पेपर के अंदर, उस सारे पेपर को अपन क्या करते हैं, सोल्व करते हैं। तो स्टूडेंट्स आगे बढ़ते हैं, एक एक प्रश्न को अपन सोल्व करते हैं। सेक्शन ए जैसे कि अपन पढ़ चुके हैं, करंट अफेयर से रिलेटेड यानी कि था, और भी उससे जियोग्राफिकल और हिस्टोरिकल संबंधित प्रश्न थे। तो पहला प्रश्न जैसे देखिए, सिलिका सैंड मुख्यतः पाई जाती है, किसमें पाई जाती है? जयपुर बूंदी के अंदर पाई जाती है। अगला देखिए, poor man's cow, poor man गरीब आदमी की गाय क्या है? गरीब आदमी की जो गाय है किसको कहा जाता है? गरीब आदमी की गाय है वो बकरी को कहा जाता है। अगला प्रश्न देखिए, शीत ऋतु की वर्षा क्या कहलाती है स्टूडेंट्स? मावठ कहलाती है। अगला प्रश्न स्क्रीन पे आपके प्रसिद्ध मनमोहन मंदिर स्थित है। प्रसिद्ध मनमोहन जो मंदिर है वो स्टूडेंट्स कहाँ पे स्थित है? करौली में स्थित है। अगला है, नर्मदा परियोजना से पानी मिलता है किसको? जालोर और बाड़मेर को। अगला प्रश्न देखिए कि महाराणा प्रताप का जन्म कहाँ हुआ? महाराणा प्रताप का जो जन्म है वो कहाँ हुआ? कुंभलगढ़ के अंदर हुआ। अगला है, प्रसिद्ध रामदेव जी का मेला कहाँ लगता है? रुणेचा के अंदर लगता है। अगला देखिए, राजस्थान के राज्य अभिलेखागार का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो इसका मुख्यालय जो है वो कहाँ पे स्थित है? वो है बीकानेर के अंदर। अगला है, हर्षनाथ मंदिर स्थित है, वो है सीकर। तो कहने का मतलब है स्टूडेंट्स, पहले जो बीस परसेंट है वो सामान्य ज्ञान से संबंधित, करंट अफेयर से संबंधित पूछे जाएंगे, जो कि 2013 के पेपर में आपको देखने को मिल रहा है। अगला देखिए, डाकन प्रथा को अवैध घोषित किसने किया? डाकन प्रथा को अवैध घोषित महाराजा जवान सिंह ने किया। अगला प्रश्न देखिए, रामसागर वन विहार अभ्यारण्य किस जिले में स्थित है? तो रामसागर वन विहार अभ्यारण्य वो धौलपुर के अंदर स्थित है। अगला, राजस्थान राज्य महिला आयोग कब गठित किया गया? उन्नीस सौ निन्यानवे के अंदर किया गया। अगला, ताप विद्युत की मुख्य कच्ची सामग्री है। ताप विद्युत की मुख्य कच्ची सामग्री क्या है? कोयला है। अगला देखिए, बारहवीं पंचवर्षीय योजना की अवधि 2012 से 17। अगला है, राजस्थान का राज्य पक्षी क्या है? गोडावण है। राजस्थान का राज्य पक्षी क्या है? गोडावण है। अगला प्रश्न देखिए, वर्तमान राजस्थान में कितनी देशी रियासतें सम्मिलित है? उन्नीस राज्य एवं तीन चीफ शासित यानी कि प्रदेश, तो बी ऑप्शन हो जाएगा। अगला देखिए, ब्रिटिश राज में राजपूताना के प्रथम resident agent to governor general कौन थे? डेविड ऑक्टरलोनी। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? डेविड ऑक्टरलोनी। अगला, भारत का सबसे बड़ा राज्य क्या है? राजस्थान। अब देखिए आगे उन्नीसवां प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा जिला अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर स्थित नहीं है? वो जोधपुर। कौन सा नहीं है? जोधपुर। अगला, चंबल नदी अंततः समाहित हो जाती है किसके अंदर? यमुना के अंदर। तो स्टूडेंट इस तरह से पहला पार्ट अपना पूरा हो। सेक्शन सी देखिए, सेक्शन सी भी है वो हिस्ट्री से संबंधित यानी कि प्रश्न है, जो सेकंड पार्ट अपन देख चुके हैं, इसको भी अपन सर कर ले, सर, सर, सोल्व कर लेते हैं। महाराजा सावंत सिंह नागरीदास की शैली संबंधित थे? किशनगढ़। अगला है, निम्न में से कौन सा राज्य राजस्थान की सबसे छोटी अंतर्राज्यीय सीमा बनाता है? पंजाब। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, झीलों की नगरी के नाम से प्रख्यात शहर कौन सा है? उदयपुर। अगला प्रश्न है, हमीर महाकाव्य का लेखक नयनचंद्र सूरी। नेक्स्ट है, बालाथल किस जिले में स्थित है? बालाथल है वो उदयपुर के अंदर ही स्थित है। नेक्स्ट प्रश्न देखिए कि महाराणा कुंभा द्वारा लिखित संगीत ग्रंथ कौन सा है? वो है संगीत राज। क्या है? संगीत राज। अगला देखिए, मांट माडा खंडों में किस जनजाति का बाहुल्य है? वो है ग्रासिया। अगला देखिए स्टूडेंट्स, आपकी स्क्रीन पे प्रश्न, निम्न में से कौन सी नदी मृत नदी के नाम से जानी जाती है? वो है घग्गर। घग्गर नदी को मृत नदी के नाम से भी जाना जाता है। अगला प्रश्न देखिए, सरिस्का वन्य जीव अभ्यारण्य किस जिले में स्थित? तो ये हो जाएगा अलवर। अगला देखिए, महाराणा प्रताप ने अठारह पंद्रह सौ पचासी ईस्वी में किस स्थान को मेवाड़ की राजधानी बनाया? चावंड को। अगला देखिए, महाराणा कुंभा द्वारा लिखित संगीत ग्रंथ संगीत राज। अगला देखिए, मांड खड्डों में किस जनजाति का बाहुल्य? सहरिया। अगला देखिए, निम्न में से कौन सी नदी मृत नदी? घग्गर नदी अपन पढ़ चुके हैं। सरिस्का कहाँ है? अलवर में। महाराणा प्रताप ने पंद्रह सौ पचासी में किस स्थान को मेवाड़ की राजधानी बनाया? चावंड को। तो इस तरह से देखिए, मीरा ने अपना अंतिम समय किस स्थान पर बिताया? द्वारका के अंदर। मीरा ने अपना अंतिम समय द्वारका के अंदर। अगर अठारह सत्तावन के विद्रोह के पश्चात किस रियासत की तोपों की सलामी कम कर दी गई? कोटा को। आगे प्रश्न है कि बीसलपुर बांध किस नदी पर है? बनास पर है। छप्पन का मैदान बांसवाड़ा में है। सांपों के देवता के रूप में पूजे जाते हैं तेजा जी। अगला है संगीत ग्रंथ सतसई के रचयिता बिहारी। राजस्थान सेवा संघ की स्थापना किसके द्वारा? विजय सिंह पथिक के द्वारा। अगला प्रश्न है, जगनिवास किस झील पर स्थित है? पिछोला झील पे। ट्यूब टायर ट्यूब कारखाना है कांकरोली के अंदर। राजस्थान का कौन सा राजघराना एकलिंग के रूप में शिव का उपासक है? मेवाड़ का। तो इस तरह से सेक्शन दो भी हुआ। अब सेक्शन सी देखिए स्टूडेंट, साइकोलॉजी का होगा। साइकोलॉजी जैसे एक बालक जिसकी बुद्धि लब्धि 125 है, किस वर्ग में आएगा? वो आएगा प्रतिभाशाली। अगला है अधिगम आधारित होता है, उपयुक्त सभी। अगला है तनाव को कम करने का अप्रत्यक्ष ढंग, दूसरे यानी कि उदात्तीकरण। अगला है हमारे मस्तिष्क का कितना भाग चेतन अथवा कितना भाग अचेतन होता है? ऑप्शन नंबर एक। मानसिक आरोग्य विज्ञान से तात्पर्य, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा इसका। अगला देखिए, फ्रायड ने व्यक्तित्व को बांटा है इदम अहम और परम अहम के रूप में। अगला, विकलांग बालकों से हम क्या समझते हैं, यानी जो शारीरिक दोष से ग्रसित हो। अगला, हकलाने का क्या कारण है, शारीरिक और मनोवैज्ञानिक दोनों कारण है। अगला है, मंदित मना बालकों को शिक्षित करते समय शिक्षकों को यह ध्यान रखना चाहिए कि वे व्यवसाय संबंधी कौशल सीख सके। अगला है, प्रतिभावान बालकों की पहचान करने के लिए हमें सबसे अधिक महत्व देना चाहिए वस्तुनिष्ठ परीक्षणों के परिणामों को। अगला है, मानसिक विकास को प्रभावित करने वाला कारक नहीं है धार्मिक वातावरण। अगला है, न्यूटन ने वृक्ष से सेब को नीचे गिरते देखा और अचानक उसने गुरुत्वाकर्षण के सिद्धांत की खोज की, यह है अंतर्दृष्टि का सिद्धांत। अगला है, भग्नाशय एवं मानसिक द्वंद्वता का कारण है उपयुक्त सभी। अगला है, अधिगम प्रतिफल का तात्पर्य, ऑप्शन नंबर ए।
अगला है बालक के भाषा विकास के मुख्य योगदान देने वाली संस्था परिवार। उसके बाद नेक्स्ट पर्सन है, कुछ मनोवैज्ञानिकों के अनुसार व्यक्ति जिस रूप में व्यवहार करता है वह है उसका व्यक्तित्व है। अगला अंतर्दृष्टि सिद्धांत के प्रतिपादक कोहलर। सीखने की खेल विधि उपयोगी है बाल्यावस्था के लिए। निम्न में से शैक्षिक मनोविज्ञान का क्षेत्र नहीं है, खेलों का प्रशिक्षण। अगला है व्यक्तित्व मापन की व्यक्तिनिष्ठ विधि है, ऑप्शन नंबर एक। उसके बाद निम्नलिखित में से कौन सा मानसिक रूप से स्वस्थ व्यक्ति का लक्षण नहीं है? ऑप्शन नंबर एक, संवेगात्मक स्थिरता। अगला ईमानदारी के मूल्यांकन के लिए एक अध्यापक कृत्रिम वातावरण सर्जित करता है जहां बालक पैसा चुरा सकता है। ये एक उदाहरण है परिस्थिति परीक्षण का। अगला है एक बालक जिसकी दृश्य संसार का शुद्धता से प्रत्यक्षित करने की क्षमता अधिक है वह उच्च होगा स्थानिक बुद्धि में। अगला देखिए, अगला ऑप्शन, अगले का जवाब होगा ऑप्शन नंबर एक। और उसके बाद सत्रहवें का प्रश्न का जवाब होगा ऑप्शन नंबर एक, प्रतिस्थापन। उसके बाद अवचेतन से प्रयुक्त व्यूह रचना जो अहम को दुश्चिंता से बचाती है कहलाती है रक्षा युक्ति। अगला विचारों, भावनाओं और अभिवृत्तियों का संयुक्त जो व्यक्ति उनके स्वयं के बारे में रखता है कहलाता है स्वप्रत्यय। नैतिक तर्क का अवस्था सिद्धांत किसने दिया? कोलबर्ग ने। दूसरों के अनुभव किए हुए स्वयं को महसूस करने की योग्यता परानुभूति। तो इस तरह से आप देख सकते हो, इसका पचहत्तरवें का ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। छिहत्तरवा सृजनात्मक संबंधित है अपसारी चिंतन से। अपूर्ण रेखा चित्र के अर्थपूर्ण तथा रुचिकारक चित्रों को बनाना सृजनात्मकता को दर्शाता है। जब एक व्यक्ति कहता है कि राम में अध्यापन के लिए अभिक्षमता है तो इसका अर्थ है राम अध्यापन में कुशलता अर्जित करने की योग्यता रखता है। अगला निम्न में से कौन सी एक सृजनात्मक बालक की विशेषता नहीं है? कठोर। निम्न में से कौन सा कारक समस्या समाधान में बाधक हो सकता है? मानसिक वृत्ति। तो इस तरह से ये स्टूडेंट्स अब वेरी वेरी इंपॉर्टेंट जो कि इंग्लिश स्टूडेंट्स के लिए है। तो इंग्लिश के जो पेपर पूछे जाने वाला है वो देखिए आपके सामने, which of the following phrasal verb means to performs या ड्यूटीज या एग्जीक्यूट, तो इसका होगा कैरी आउट। अगला है choose the word which has been correctly spelled, तो इसका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा बैंडिट। अगला प्रश्न देखिए स्टूडेंट्स आपके सामने, ही नेवर गोज बैक, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा? ऑन हिज प्रॉमिस. अगला the teacher told us an intelligent interesting story. Next person है fill in the appropriate adjective लिखना है कि Raj always tells the truth, he is an, वह क्या एक ऑनेस्ट बॉय है। अगला प्रश्न देखिए कि द कार ड्राइवर, इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा? एक्सीडेड द स्पीड लिमिट. अगला है a woman whose husband is dead, उसको क्या कहा जाता है? विधवा, विडो कहा जाता है। अगला है रेन, रेन है वो has been plentiful this season. तो अगला प्रश्न the opposite of the word modern, modern का अपोजिट ट्रेडिशनल हो जाएगा, मॉडर्न का क्या हो जाएगा? Traditional. Fill in the blank with an appropriate determiners, तो इसका क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा, एन हो जाएगा इसका। अगला देखिए which of the following option is correct one word, तो इसका ऑप्शन नंबर एक सही होगा।
आप देख सकते हो वीडियो लंबी बन चुकी है। अगले का जो होगा ऑप्शन नंबर सी सही होगा। ही लुक्ड, इसका ही लुक्ड अप आएगा, he looked up the meaning of the word. अगला हेयर, हेयर यहाँ पे क्या आएगा, here the queen, option number D यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। अगला he dares you to do it, here the modal auxiliary क्या एक्सप्रेस करता है, चैलेंज। अगला देखिए you did not solve the question, इसका सही जवाब होगा did you. अगला he did not success in doing so, the opposite of the word high, high का लो हो जाएगा। फॉर विच ऑप्शन इज, इसका क्या है, ह्यूमिनिटी, ऑप्शन नंबर सी सही होगा। सोवें का प्रश्न नंबर बी सही होगा। अब आगे देखिए present continuous form tense represented, देखिए इज एम आर ये प्रेजेंट कंटिन्यूस की है। To make up one's mind means क्या है, टू डिसाइड करना, टू रिसोल्व करना। I fear he might be dead, probability के लिए माइट। अगला pick out the synonym of the following, amazing, amazing मतलब इनक्रेडिबल। टू वेट एगरली, किसी का यानी एगरली से यानी इंतजार करना, लॉन्ग फॉर यानी कि, अ, आ जाएगा इसका। Pick out the word with correct spelling, तो ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। 107 में ऑप्शन नंबर सी सही होगा। Sonnet was borrowed from Italy. अगला है active passive, option number A सही हो जाएगा, इसका ऑप्शन नंबर डी होगा। 111 में ऑप्शन नंबर बी सही होगा। Transcribe the following word global का बी सही होगा। अगला देखिए अप्रोप्रिएट मीनिंग यानी कि जो birds of the same feather flock together, इसका बी सही होगा। उसके बाद 114 में सी सही होगा, 115 में डी सही होगा। 116 के अंदर देखिए थ्रू सही होगा। उसके बाद 117 में देखिए लॉस्ट बी होगा, 118 में डी होगा, आप देख सकते हो। 119 में बी होगा, 120 में ए होगा, 121 के अंदर ए सही होगा, 122 में भी ए सही होगा, टेक क्वेश्चन है। 123 के अंदर बी सही होगा और 124 में डी सही होगा। 125 के अंदर डायरेक्ट इनडायरेक्ट में बी सही होगा, 126 में ए सही होगा, 127 में डी सही होगा, 128 में ए चैलेंज सही होगा, 129 में सी सही होगा, 130 में ए सही होगा, 131 में सी सही होगा, 132 में डेलीमा जो स्पेलिंग सही है, 133 में अबाउंडेंट जो कि सिमिलर मीनिंग है लेविस का। अगला 134 के अंदर डब्ल्यू एच जो क्वेश्चन सही बन रहा है वो how much does he owes us सही होगा। अगला देखिए विश फॉर पीपल्स हेल्थ के लिए मे का यूज किया जाता है। 136 में the house has been decorated by my sister, ये इसका पैसिव सही होगा। अगला he is the only son of his old parents. अगला pick out the word with correct correct spelling magnificent की ऑप्शन नंबर सी सही होगी। अगला in the following sentence indicated the portion that contains an error, तो इसका यानी ऑप्शन नंबर सी होगा। और लास्ट जो पर्सन है वो स्टूडेंट्स देखिए 140 में हियरिंग शब्द सही आएगा। लास्ट में देखिए इसके आंसर की भी दे गई है लेवल 2 सेकंड की। तो स्टूडेंट्स उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको इसकी PDf चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स के अंदर मुझे ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।
Thank you very much.